मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल dastak media. मैं VINOD SHUKLA आपको सुना रहा हूं बाबा नीम करोली की अद्भुत कथाएं। अद्भुत कथाओं की श्रृंखला में आज मैं आपको महाराज जी के जन्म से लेकर, जो जन्म स्थल है ना, वहां से लेकर और मानव देह लीला का समापन उन्होंने किया वृंदावन में, तो वृंदावन तक की सारी गाथा इस अंक में आपको सुनाने जा रहा हूं। महाराज जी के जीवन का उद्देश्य क्या था, मानव देह लीला क्यों रखी? एक बार उन्होंने अपने भक्तों से बातचीत करते थे, बैठते थे, तब तो उन्होंने कहा था, मैं धरती पर धर्म को बढ़ाने आया हूं। क्या कहा था? मैं धरती पर धर्म को बढ़ाने आया हूं। ये शब्द उन्होंने ताजिंदगी, जब से उनका जन्म हुआ और मानव देह लीला का समापन हुआ, तब तक उन्होंने निभाए। तो आज चलते हैं उनके गांव अकबरपुर, और मैं आपको बता दूं कि बाबा नीम करोली का जन्म सन 1900 में आगरा जनपद, जब जन्म हुआ था तो आगरा जनपद था, अब फिरोजाबाद जनपद का एक गांव है अकबरपुर, उसमें हुआ है। जन्मस्थल आपको दिख रहा है। तो महाराज जी का जब जन्म हो जाता है तो पिता दुर्गादास शर्मा, माता कौशल्या देवी शर्मा की खुशी का आरा पार नहीं रहता। आप जानते हो बालक का जन्म हुआ है, माता पिता परिजन ग्रामवासी सब बहुत प्रसन्न है, सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है। बालक कुशाग्र बुद्धि का है, ये मालूम पड़ जाता है धीमे धीमे, और बड़ा होने लगता है बालक। और बालक 8 वर्ष की अवस्था जब होती है, सन 1908 में उनकी मां का देहावसान हो जाता है। वज्र टूट जाता है। जब बालक को सबसे ज्यादा मां के ममतत्व की आवश्यकता होती है, मां चल बसी है। आप समझिए, एक बालक सबसे ज्यादा प्यार, सबसे ज्यादा स्नेह और सच में लालन पालन का जो तारतम्य है माता और पिता का, दोनों का उत्तरदायित्व है, उसमें माँ की भूमिका विशेष होती है। माँ 1908 में चल बसी है।
बालक 8 वर्ष का है। पिता दुर्गादास शर्मा पर परिवार का, रिश्तेदारों का, गांव वालों का एक प्रेशर होता है, है ना। एक ऐसी स्थिति पैदा कर दी जाती है कि आपका बालक छोटा है, घर में और व्यवस्थाएं हैं, उनको कौन चलाएगा। समझाया जाता है और उन्हें दूसरे विवाह के लिए राजी कर लिया जाता है। दुर्गा दास शर्मा का दूसरा विवाह हो जाता है। यहीं से लक्ष्मी नारायण शर्मा, बाबा का प्रथम नाम लक्ष्मी नारायण शर्मा, लक्ष्मी नारायण शर्मा के बाबा नीम करोरी बनने की गाथा शुरू होती है। और वर्ष 1911 में अकबरपुर के पास ही उसी क्षेत्र में गांव है बादाम बांस। क्या क्या गांव है? बादाम बांस। वहां राम बेटी नाम की बेटी है और उनके पिता ग्राम अकबरपुर में लक्ष्मी नारायण शर्मा का रिश्ता लेकर आते हैं। पहले बहुत छोटेपन में शादी हो जाती थी। 8 वर्ष की राम बेटी हैं और 11 वर्ष के लक्ष्मी नारायण शर्मा हैं। उनके पिता आते हैं, लक्ष्मी नारायण शर्मा के पिता दुर्गादास शर्मा से प्रस्ताव रखते हैं और 1911 में लक्ष्मी नारायण शर्मा और राम बेटी का विवाह हो जाता है। लक्ष्मी नारायण शर्मा गृह छोड़ देते हैं और अपना घर छोड़ के अकबरपुर से चले जाते हैं। राम बेटी घर में है, लक्ष्मी नारायण शर्मा गृह त्याग करके चले गए हैं और उनका कोई अता पता अब नहीं है। 13 वर्ष का बालक घर छोड़ देता है, कहां चला गया, क्या हुआ, पूरा परिवार परेशान है, पूरा रिश्तेदार जो भी है शुभचिंतक वो परेशान है, लेकिन कहीं किसी को पता नहीं चलता। इसके बाद क्योंकि जो व्यक्ति जिस लाइन का होता है उसमें ज्यादा एक्सपर्ट होता है और उसी लाइन की तरफ भागता भी है। क्योंकि आध्यात्मिक क्षेत्र में मैं आपको बता दूं कि जब वो घटना एक गांव की है और जब वो गांव में रहते थे वही 8-10 साल की उम्र में, तो उन्होंने एक दिन रात में ये कहा था, गांव वालों से कहा था कि आज रात में डकैती पड़ेगी, सावधान रहियो। लेकिन गांव वालों ने नहीं कुछ माना और सच में उस रात डकैती पड़ी। तब लोगों ने ये कहा कि ये बालक तो बड़ा भविष्य दृष्टा सा है, लेकिन बहुत ज़्यादा इन चीज़ों को आदमी ध्यान में नहीं देता। अब जब महाराज जी की बहुत सारे चमत्कार पूरे जीवन में आपको बता रहा हूँ उन्हीं में से, तो ये बात नोटिस में आ गई। अब इसी तरह उनका आध्यात्मिक क्षेत्र में उनका लगाव, या आध्यात्मिक क्षेत्र की उपलब्धि थी बालपन में। आप पहुंचते हैं गुजरात के राजकोट जगह पर। राजकोट में एक आश्रम में आप सेवाएं देते हैं और बहुत अच्छी तरह से उनकी तपस्या शुरू हो जाती है। जब साधारण गृहस्थ व्यक्ति संन्यास में जाता है तो फिर गृहस्थ में जो नाम होता है वो बदल जाता है। गृहस्थ में उनका नाम लक्ष्मी नारायण शर्मा है और आज उनको राजकोट गुजरात में जहां पर जिस आश्रम में वो रह रहे हैं, जो वहां के महंत हैं, उन्होंने नाम बता दिया है लक्ष्मण दास, बाबा लक्ष्मण दास। बाबा लक्ष्मण दास अब अपनी सेवाएं आश्रम में करते हैं। आश्रम वासी बहुत प्रसन्न है। उनकी योग्यता, उनकी सेवा भाव, उनके जप तप को देखते हुए महंत ने अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया उन्हें। अब कोई नया व्यक्ति आया है, पहले से और कई सेवक हैं वहां पर, कई शिष्य हैं, और उनको बाईपास करके नए व्यक्ति को महंत घोषित किया जाने, यानी अगले जब हम चले जाएंगे तो ये महंत बनेगा। तो ये जो पूर्व में जो उनके शिष्य थे उनको बुरा लगा। महाराज जी के संज्ञान में जैसे ही ये बात आई, महाराज जी ने अपने उन महंत जी से आज्ञा मांगी और वो स्थान छोड़ दिया। अब आप राजकोट से आते हैं, बबनिया गांव है एक गुजरात में ही, वहां पहुंचते हैं और वहां पर हनुमान जी का मंदिर स्थापित करते हैं। वहीं पर तालाब है और वो एक कठिन तपस्या का निर्णय ले लेते हैं। वो अब तालाब में घुस जाते हैं और घंटों खड़े होकर तपस्या करते हैं, घंटों खड़े होकर।
मंदिर में आए, मंदिर में जब तब जो करना है वो करने के बाद तालाब में घुस गए और तालाब हम आपको दिखा रहे हैं। तालाब का जो वर्तमान दृश्य है, बवनिया का दृश्य भी आप देख लीजिएगा। ये हनुमान जी हैं बवनिया के। तो यहाँ पर ही वो तालाब में घुसते हैं और घंटों वहां पर अपना जप तप करते रहते हैं। और इसके साथ ही होता क्या है कि वहां पर जो ग्वाले होते हैं, पशु चराने वाले होते हैं और लोग होते हैं, वो आते हैं और वहां से वो उनसे वार्ता भी करते हैं, खाने पीने की चीजें भी मांग लेते हैं। तो बाबा लक्ष्मण दास वहीं से उछाल के दे देते हैं। और कभी कभी तो ऐसी मांग कर देते हैं कि आप पानी में खड़े हैं, आपके पास तो है नहीं कुछ, लेकिन किसी ने कहा कि बाबा जी हमको जलेबी खानी है, तो उनने ऐसे हाथ घुमाया, पीछे लिया, ऐसे उछाल दिया, तो एक पैकेट में जलेबी पहुंच गई। ये चर्चाएं धीमे धीमे जब होने लगी तो वहां लोग एकत्रित होने लगे, आपकी मान्यता बढ़ने लगी, आपका आध्यात्मिक क्षेत्र में प्रभाव बढ़ने लगा। आप 1913 में गृह त्याग करके गए थे और 1917 तक आप बवनिया में रहते हैं। पूजा जब तब सब चलता है और फिर वहां लोग आपको तलैया बाबा के नाम से पुकारने लगते हैं, क्योंकि वो तालाब में खड़े होते हैं तो तलैया बाबा हो गए आप। पहला नाम था, जब वो घर में पैदा हुए तो उनके पिताजी माताजी ने रखा था लक्ष्मी नारायण शर्मा। आप राजकोट पहुंचते हैं, उस आश्रम में जो महंत जी हैं वो उन्हें लक्ष्मी नारायण शर्मा से लक्ष्मण दास बना देते हैं। बाबा लक्ष्मण दास जब बवनिया में जब तप करते हैं और तालाब में घंटों घोर तपस्या का जो क्रम चलता है तो उसे देखते हुए लोग उन्हें तलैया बाबा कहने लगते हैं। ये सफर लक्ष्मी नारायण शर्मा से तलैया बाबा तक का आप सुन रहे हैं और अभी बाबा नीम करोली नहीं बने हैं। बवनिया में 1917 में बवनिया में एक संत है महिला, वहां पर रमाबाई, उनको वो आश्रम दे देते हैं और वहां से चल पड़ते हैं। 1917 में वो गंगा मैया से मिलने जा रहे हैं और गंगा मैया का जो घाट अब पंचाली घाट के नाम से, पांचाल घाट के नाम से जाना जाता है और उसका पूर्व नाम घटिया घाट है।
बचपन में मुझे भी वहाँ गंगा स्नान का बहुत सौभाग्य मिला है। अपनी माँ के साथ मैंने कई बार वहाँ गंगा स्नान किया है और आज भी हम पारिवारिक सदस्यों के साथ जाते हैं। और गंगा मैया का एक इंटरव्यू आपने हमने एक संत आप दिखाया ना मैंने, तो गंगा मैया बहुत मुझे वहाँ जाकर मुझे भी शांति मिलती है। तो बाबा लक्ष्मण दास यानी तलैया बाबा गंगा मैया की तरफ बढ़ते हैं और ट्रेन में बैठे हुए हैं। ट्रेन नीम करोली गांव एक है, वहां पर है और वहां पर टीटी लक्ष्मण दास से टिकट मांगता है। टिकट की बात पर टिकट तो महाराज जी के पास है, लेकिन वो प्रथम श्रेणी डिब्बे में बैठे हुए हैं और वो और कुछ पूछताछ न करके, क्योंकि जो उसका आवरण होता है उसके हिसाब से वो नहीं लग रहा है कि ये फर्स्ट क्लास हुआ, उसने उन्हें भला बुरा कहते हुए उन्हें ट्रेन से उतार दिया। ट्रेन रोकी और उतार दिया। उतारने के बाद उसने जब उसे चलवाने के लिए संकेत दिया तो ट्रेन नहीं चली। मैंने आपको वो स्थान भी दिखाया जहां महाराज जी बैठे थे। वहां पर स्टेशन मास्टर चंद्रशेखर शुक्ला ने बताया था कि ये स्थान है, क्योंकि उनके पिता भी वहाँ पर स्टेशन मास्टर रहे, तो उस समय वो भी महाराज जी के अनन्य भक्त। तो वो ट्रेन नहीं चलती है, विश्व प्रसिद्ध कहानी है, ये आपको भी पता होगी। बहुत परेशानी होती है, रेलवे विभाग के तकनीशियन और ड्राइवर, टीटी, गार्ड सब लग जाते हैं और ट्रेन नहीं चल पाती है। फुल स्टीम देते हैं, सब कुछ कर लेते हैं। फिर कोई ये कहता है कि आप वो बाबा जी बैठे हुए हैं, उनसे कहो, उनसे बिठाओ तो शायद ट्रेन चल दे। पूरा स्टाफ जाता है उनके पास, नमन करता है, उनसे कहता है महाराज जी आप चलो। महाराज जी आ जाते हैं और वो टिकट भी दिखाते हैं फर्स्ट क्लास की कि देखिए टिकट भी है और आपने हमसे पूछा नहीं। उन्होंने कहा महाराज जी गलती हो गई, जो कुछ भी है। तो वो ट्रेन में बिठा लिए जाते हैं और आप गंगा मैया से मिलना है, फर्रुखाबाद चले जाते हैं। नीम करोली गांव के कुछ लोग भी वहां पर हैं जो गंगा मैया के दर्शन स्नान करने जा रहे हैं। वो महाराज जी से निवेदन करते हैं कि आप यहीं पर आप रहें, हमारे गांव में रहें। उनका निवेदन स्वीकार करके महाराज जी नीम करोली गांव में आ जाते हैं, फर्रुखाबाद जनपद के नीम करोली गांव में आ जाते हैं। अब तो वहाँ मंदिर, विशाल मंदिर बन गया है और चित्र में आप देख रहे हैं। आप आते हैं वहां पर, आप ग्रामवासियों से कहते हैं गुफा बना दीजिए, धरती खोद के गुफाएं बनाई जाती हैं। गुफा का चित्र भी आप देख रहे हैं, गुफा के हमने लाइव दर्शन भी कराए हैं। तो गुफा बना दी जाती है। महाराज जी अब 17-18 साल की युवा हैं, जटाएं हैं, दाढ़ी बड़ी हुई है। इनका एक उसी समय का एक चित्र ये है जो मैं आपको दिखा रहा हूं, अद्वितीय चित्र है। बालपन में संत समझ लीजिए। आप गुफा में अंदर चले जाते हैं, वहां तप करते हैं और घंटों तप किया करते हैं। जिस तरह से वो बवनिया में तालाब में किया करते थे, यहाँ अंदर गुफा में करते हैं। एक दो शिष्य भी वहां बन गए हैं, सेवा करते हैं। मैं उस समय की एक बात बता दूं आपको, बहुत सारी घटनाएं हैं नीम करोली की। मैंने आपको लगभग 700-800 कथाएं आप तक पहुंच चुकी हैं हमारी, उसमें नीम करोली की बहुत घटनाएं हैं। मैं एक छोटी सी घटना बताता हूं आपको कि घंटों तप करते हुए हो गए महाराज जी को एक दिन, और कुछ खाया पिया नहीं। उनका एक शिष्य बहेलिया था, वो एक दूध लेके जाता है और गुफा द्वार पर खड़ा हो जाता है। गुफा द्वार पर खड़ा होकर वो सोचता है कि महाराज जी अभी निकले नहीं, बाबा जी अभी निकले नहीं जो हमको दूध पिला दें, एक काम करते हैं हम गुफा में ही जाके दे आते हैं। और जबकि गुफा में उन्होंने कह रखा था कोई अंदर नहीं आएगा। देखता क्या है कि बाबा जी लेटे हुए हैं, उनके शरीर पर, छाती पर, पेट पर बहुत सारे सर्प फन फैलाए हुए। महादेव बाबा की गले में देखे ना, बिल्कुल वही स्थिति। जैसे ही उसने देखा लोटा गिर जाता है और बहेलिया भी पछाड़ खा के गिर जाता है। महाराज जी थोड़ी देर गुफा से निकलते हैं, बहेलिया को स्पर्श करते हैं, कहते हैं मना किया था क्यों आया, और वो ठीक हो जाता है। नीम करोली में वृंदावन जाने की बात होती है। कई वहाँ के जो निवासी हैं वो कहते हैं महाराज जी चलो वृंदावन घूम आए, मथुरा घूम आए। तो वो उन्हें आश्वासन देते हैं कि चलो भाई तुम चलो, और वो चले जाते हैं ग्रामवासी। आप मथुरा वृंदावन के मंदिरों में मिलते हैं, वहाँ दर्शन करते हैं साथ साथ, और जब वो ग्रामवासी वहाँ से गायब हो जाते हैं और जब ग्रामवासी गांव में आते हैं तो वो गांव में मिलते हैं, और ग्रामवासियों से चर्चा के दौरान पता चलता है कि वो कहीं गए ही नहीं है। ये बहुत छोटी छोटी घटनाएं हैं। एक घटना और मैं आपको चर्चा में ला दूं कि नीम करोली गांव में ही एक राम सेवक जिन्होंने एक कुआं बनवाया है, कुआं का आप फोटो देख रहे हैं, ये नीम करोली मंदिर जो है उसके परिसर में है, ढक दिया गया है। तो ये राम सेवक के पिता ने बनवाया है। राम सेवक के पिता के कोई संतान नहीं थी, महाराज जी के अनन्य भक्त रहे वो नीम करोली में। एक दिन महाराज जी ने एक सेव दे दिया, बोले जा अपनी पत्नी को खिला दे।
बेटा हुआ, बेटा होने पर उनका महाराज जी हमको सेवा करना चाहते हैं, तो उन्हें क्या करेगा? बोले हम कुआं बनवा देते हैं, पानी की व्यवस्था बनी रहेगी। लोग पहले धर्मशाला कुआं ये बनवाया करते थे, धर्म के काम माने जाते हैं, तो वहां पे कुआं ये बनवा दिया। कुआं जब उन्होंने बनवाया बेटे के जन्म पर, तो उसका पानी खारा निकला। महाराज जी से कहा कि महाराज जी इसमें पानी तो खारा निकल गया। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, इसमें चीनी के बोरे डलवा दे। इसमें जितने भी 2, 4, 6 जो भी बताए होंगे उस समय, उन्होंने चीनी के बोरे डलवा दिए। आज भी उस कुएं का पानी इसका पूरे परिसर में प्रयोग होता है और अमृतमय मीठा है। कभी मौका मिले तो आइएगा, उस जल को ग्रहण कीजिएगा। एक घटना और मैं बता देता हूं कि नीम करोली में ये जो अभी आश्रम देख रहे हैं ये प्रारंभिक अवस्था का नहीं है, इसके विकास की कहानी मैं फिर कभी बताऊंगा। आज महाराज जी के जीवन के बारे में बताता हूं। तो एक वहां पर बनिया थे, उनकी तीसरी पीढ़ी राकेश बाबू गुप्ता, जिनसे मैंने मुलाकात की, मैंने उनसे उनकी घटना के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि हमारे पिताजी यहाँ के जमींदार थे और महाराज जी को किसी काम से गए होंगे और बता आए कि हनुमान जी का जो मंदिर आप बना रहे हैं इसमें हम ईंटें दान करेंगे। महाराज जी गांव में घूम रहे थे, उन्होंने पूछा कि भाई तू कब ईंटें दे रहा है? तो उन्होंने कहा महाराज जी हमारे पास तो अब ज़्यादा कुछ है ही नहीं, और यही दुकान है, कपड़े की दुकान है, किराने की दुकान है, इसमें हम कैसे आपको क्या करें। अपनी बात से मुकर गए वो। महाराज जी अपने जो आपको ये चित्र भी आप देख लीजिएगा, गाय के गोबर, गंगा जल और मिट्टी से जो महाराज जी की प्रतिमा अपने हाथों से बनाई है, ये यही इन्हीं के मंदिर की बात चल रही है। होता क्या है कि जब महाराज जी हनुमान जी के चरणों में आते हैं तो उन बनिक महाराज के यहाँ आग लग जाती है। कपड़े की दुकान में आग, किराने की दुकान, क्योंकि दोनों आसपास हैं, मैंने देखी हुई है उन दुकानों का। अब तो वहाँ टेलर <laughs> बैठता है, उस समय की बात है। तो अब जब आग जलती है तो लोग भाग कर उन्हें बुझाने लगते हैं, तो लोग पानी डालते हैं। उनके नाती राकेश बाबू गुप्ता के बकौल वो कहते हैं कि साहब ये बताया जाता है कि लोग पानी जब डालते थे तो ऐसा लगता था मिट्टी का तेल डाल दिया आग पर, आग बुझने के बजाय और भभकने लगती थी। जब ऐसी स्थिति हो गई तो गांव वाले और उनके बाबा सब लोग भागे और 2-3 मिनट का पैदल का रास्ता है, दौड़ के पहुंचे और महाराज जी से कहा महाराज जी गलती हो गई, हम ईंटें देंगे, हम दान जो किया हम मुकरेंगे नहीं, हमने संकल्प किया वो पूरा करेंगे। महाराज जी आग। बोले तेरे पास तो कुछ है ही नहीं, तू देगा कहाँ से? बोला नहीं साहब गलती हो गई और अब तो हमें आप क्षमा कर दीजिए।
महाराज जी ने कहा कि जा देख जाके, कुछ नहीं जला है। जब वो लौट के आते हैं अपनी दुकान पर तो वहां कुछ मिर्च जली पड़ी हैं, बाकी का सब यथावत मिलता है। तो बहुत कथाएं हैं वहां की, बहुत चमत्कार हैं। तो ये चल रहा है सन 1917 से। इधर क्या होता है कि जो ट्रेन रोकने की घटना घटी है नीम करोली में, ये चर्चा विश्व स्तर पर हो गई है। बात ही ऐसी है, जब इस घटना की चर्चा उनके गांव अकबरपुर में पहुंचती है तो बताते हैं कि वहां जब घटना के बाद उनको बाबा नीम करोली कहने लगे कि बाबा नीम करोली ने ऐसा कर दिया। बाबा नीम करोली के ही नाम से तो हम लोग जानते हैं। तो आप देखिए, आप जब जो नाम जानते हैं तब तक के नामों की जो सफर है, जो यात्रा है, लक्ष्मी नारायण शर्मा पहला नाम, दूसरा नाम लक्ष्मण दास, बाबा लक्ष्मण दास, तीसरा नाम तलैया बाबा, और यहाँ से ये यात्रा होते हुए आप पहुंचे बाबा नीम करोली। बोलिए बाबा नीम करोली की जय। तो बाबा नीम करोली की चर्चाएं, उनकी प्रसिद्धि की, उनके चमत्कारों की चर्चाएं होने लगी हैं। यही चर्चाएं ग्राम अकबरपुर में पहुंचती हैं। और जिसका बालक चला जाए, जिसके साथ कोई दुर्घटना हो जाए, तो उनके पिता दुर्गादास शर्मा कहते हैं कि जो वहाँ के गांववासियों ने बताया था, मैं अकबरपुर गया था तब, कि किसी भी तरह हमारा बालक मिल जाए, और इच्छा भी होती है, चलो एक काम करते हैं, बाबा नीम करोली से पूछते हैं चल के कि हमारा लक्ष्मी नारायण शर्मा कहाँ है। चर्चा होती है घर में, एक सज्जन जो उनके ही गांव के हैं वो वहाँ नीम करोली में मिल के आते हैं। लेकिन वो जब लक्ष्मी नारायण शर्मा थे, भाई 13 वर्ष का बालक और 17, 18 या 20 साल के हो गए होंगे, तो उस समय वो जब उनके पास पहुंचते हैं तो रूप बदल चुका होता है। तब दाढ़ी नहीं थी, अब बड़ी बड़ी जटाएं हो गई हैं। तो कहते हैं वो ग्रामीण आकर कि लगत तो अपने ही लक्ष्मी नारायण है। ऐसी चर्चाएं उनके पास पहुंचती हैं, तो वो इस आशा से कि लक्ष्मी नारायण शर्मा का के बारे में बाबा नीम करोली से पूछेंगे कि हमारा बेटा कहाँ है। ये आशा लेकर वो अकबरपुर से ग्राम नीम करोली पहुंचते हैं। और नीम करोली जब वो पहुंचते हैं तो उस समय बाबा नीम करोली बैठे हुए हैं, उनके चारों तरफ उनके भक्त बैठे हुए हैं, अपनी अपनी बात कह रहे हैं, और दुर्गादास शर्मा भी अपनी बात कहने पहुंच जाते हैं।
दुर्गादास शर्मा जब उनके चेहरे की तरफ देखते हैं, वो पहचान लेते हैं कि यही मेरा बेटा है। और लक्ष्मी नारायण शर्मा उर्फ बाबा नीम करोरी भी अपने पिताजी को प्रणाम करते हैं। पिताजी बैठते हैं। पिता और पुत्र का जब मिलन होता है तो बड़ा करुणामयी वातावरण हो जाता है। बातें होती हैं। पिता अपने पुत्र लक्ष्मी नारायण शर्मा यानी बाबा नीम करोरी को आदेश देते हैं कि चल बेटा, घर चलना है तुझे। इधर एक दशक बीत गया है, राम बेटी इंतजार कर रही हैं। आप समझ लीजिए कि जिसकी 8 वर्ष में शादी हो गई हो, 2 साल बाद 3 साल में पति त्याग करके घर का चला गया हो, क्या गुजरी होगी, हम लोग केवल सोच सकते हैं। बाबा से जब आग्रह तो मैं नहीं कहूंगा, उनके पिता ने आदेश दिया उन्हें, तो उन जब सबके आग्रह मानते हैं, सबके निवेदन मानते हैं और पिता का आदेश उन्हें शिरोधार किया, उनका ठीक है साहब चलते हैं। अपने पिता के साथ अपने गांव अकबरपुर आते हैं, अपने परिजनों से मिलते हैं, अपने गांव के जो सखा हैं होंगे जरूर, उनसे मिलते हैं। और अब आप समझिए कि लगभग एक दशक के बाद पत्नी के सामने पेशी होनी है। कोई अता पता नहीं था। गांव में बड़े रिश्ते धवल होते हैं, बहुत विश्वास और श्रद्धा से जुड़े रहते हैं। गांव में चाचा, बाबा, नाना, भतीजा, ये रिश्ते होते हैं। और इन अब तो एक ही है अंग्रेजी में गांव, यहाँ पे तो अंकल जी कह दो काम खत्म हो जाएगा कि कौन फूफा है, कौन बुआ है, कौन साला है, ये सब पता नहीं चलता उसमें। तो अब जो रिश्तों की बागडोर है उसमें वहाँ आए हैं और अपनी अपनी बातें कह रहे हैं। सांध्य बेला में पत्नी से मिलन होता है, गिले शिकवे तो हुए होंगे, मानव देह लीला है। और बाबा जी ने यानी लक्ष्मी नारायण शर्मा ने अपनी पत्नी को निश्चित रूप से जब सबकी इच्छाएं पूरी करते हैं तो उन्हें भी संतुष्ट किया होगा और उन्होंने एक तरह से वो वनवास काट लिया जो सीता मैया ने अकेले काटा था। अब पतिदेव आ गए हैं, हंसी खुशी का वातावरण बन गया है, मिलजुल लिए हैं।
पिताजी का आदेश है कि अब बेटा तुम घर रहोगे। उन्होंने उस आदेश को भी शिरोधार्य किया। फिर उन्होंने आशीर्वाद मांगा, पैर छुए और आशीर्वाद मांगा कि पिताजी हम अपने गृहस्थ जीवन के उत्तरदायित्व को भी पूरा करेंगे और जो जन कल्याण का काम शुरू किया है उसको भी करने देंगे, आप इजाजत दीजिए। पिता को डर ये था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये फिर घर से चला जाए और फिर लौट के ना आए। उनको जन कल्याण से कोई समस्या नहीं थी, उनको केवल एक बात थी कि बेटा घर आता जाता रहे। जब उन्होंने अपने हृदय की बात अपने लक्ष्मी नारायण शर्मा से कही तो बाबा नीम करोली ने उसको स्वीकार किया और वो वक्त बेवक्त अपने घर आते रहे और चलते रहे। इस तरह से उनका पुनः आगमन होता है अकबरपुर में। अकबरपुर आते रहते हैं, उधर नीम करोली में उनके चमत्कार जारी रहते हैं, जन कल्याण के काम जारी रहते हैं। अब वर्ष 1925 में आ गए हैं। आपको मैं जो जन्म हुआ था 1900, मैं आपको सन वाइज बता रहा हूं जिससे आपको बिल्कुल सही सटीक जानकारी मिल सके। तो वर्ष 1925 में बाबा नीम करोली को सुपुत्र की प्राप्ति होती है, पुत्र रत्न मिलता है और नाम रखा जाता है अनेक सिंह शर्मा। अनेक सिंह शर्मा आज भोपाल में रह रहे हैं। उन्होंने दूर मोबाइल पर मेरी बात हुई थी, उन्होंने आशीर्वाद दिया। तो उनका जन्म होता है 1925 में। इधर जब तब भंडारा और जन चर्चा के कार्यक्रम नीम करोली में चल रहे हैं, जिससे उनको बड़ी प्रसिद्धि मिल रही है। मुझे एक पर्चा प्राप्त हुआ, वह मेला लगने लगा है, मुझे एक पर्चा प्राप्त हुआ, मैं दिखा रहा हूं आपको उसी समय का 1926 का पर्चा छपते थे पहले, मेला लगता था और मेला लगने में उसमें बाबा नीम करोली के हस्ताक्षर भी हैं और उसमें पर्चे में लिखा है कि 10 से 11 मई को विशाल मेला लगेगा यहाँ, गत वर्षों की भांति, यानी पहले भी वहां मेला लगता रहा। नीम करोली में जब तब धर्म के काम चल रहे हैं, लोग जगह जगह से आ रहे हैं, उनकी वार्ताएं चलती हैं, उन्हें आशीर्वाद, मतलब एक समझ लीजिएगा कि संत जीवन पूरे मानक से चल रहा है। इधर गृहस्थ जीवन चल रहा है और ये चलते चलते वर्ष 1935 आ गया। लीला गृह त्याग से शुरू हुई थी 1913 में, 1917 में बबनिया छोड़ दिया, 1917 में ही आप नीम करोली आ गए और 1935 तक neem krori dham में आप तपस्यारत रहे। आप चित्र देख रहे हैं नीम करोली महाराज के, नीम करोली आश्रम के, इस धाम के ये चित्र आप अभी के हैं। और उस समय की जो प्रतिमा स्थापित की है, मैं पुनः चाहूंगा कि आप दर्शन कर लें हनुमान बाबा के। dharmdrashti पत्रिका में भी प्रकाशित हुए हैं, वो तो परमानेंट आपके दृष्टिकोण से है, लेकिन यहाँ पर आप भी देख लीजिएगा। अब 1935 में एक विशाल यज्ञ होता है। उस समय बाबा नीम करोली अपनी जटाएं त्याग देते हैं। एक चित्र उस समय का एक संयुक्त ग्रामवासियों के बीच साथ में है। वो चित्र बहुत अद्वितीय चित्र है, अद्भुत चित्र है। यज्ञ हो जाता है और 1935 में वो लीला है, कारण तो चाहे कुछ भी बता दीजिएगा, लीला है, उन्हें लीला का विस्तारीकरण करना है, नीम करोली गांव को विदा दे देते हैं। एक बात और मैं बता दूं, नीम करोली गांव को विदा नहीं कह सकते। मानव देह लीला आगे करनी है उनको, तो विदा इसलिए नहीं कह सकते कि उन्हीं के कर कमलों से बनाए हनुमान जी हैं वहां पर, कैसे छोड़ देंगे। तो मानव देह लीला और उनको जगह जगह और काम करने हैं, तो इसलिए 1935 में नीम करोली गांव को अलविदा कहते हैं, लेकिन देह से चले जाते हैं, मन से वही है। आज भी उनके होने का आभास मिलता है लोगों को। गुफाएं भी हैं, जो मैं आपको उस गुफा के भी दर्शन करा रहा हूं जहां द्वितीय गुफा बनी थी, वो गुफा भी अब उसका पुनरुद्धार हो रहा है। मैं अभी अभी ये अनंत चतुर्दशी 1 सितंबर का चित्र है, अनंत चतुर्दशी महाराज जी का पुण्यतिथि है महाराज जी की, तो उस दिन का चित्र मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। आप गुफाओं में रहते हैं, आप तालाब में रहते हैं और आप तो कड़कड़ में रहते हैं। तो 1935 में वो वहां से किला घाट फतेहगढ़ आ जाते हैं। मैंने आपको बताया ना कि गंगा स्नान करने जाते थे महाराज जी, और जो ट्रेन की घटना घटी थी तो वो भी गंगा स्नान करने जा रहे थे। अब वो वहां पर आ गए हैं किला घाट, और किला घाट जो है ना राजपूत रेजिमेंट, राजपूत रेजिमेंट में भी मैंने आपको किस्से सुनाए हैं। मैकन्ना वहां का अधिकारी है और मैकन्ना से भी कोड़े खाए महाराज जी ने। मैं चलिए प्रसंग बस आ गया है तो मैं बता दूं आपको एक मिनट में कि वहां पर अधिकारी है मैकन्ना, वो साधु संतों से बहुत नफरत करता है। एक दिन बाबा नीम करोली वहां जाते हैं और वहां पहरेदारी है जनरल के, उसमें वो अधिकारी के उसमें कोई घुस नहीं सकता, लेकिन वो चले जाते हैं, कोई रोक नहीं पाता है उनको, और वो उसके बिस्तर पर लेट जाते हैं। मैकन्ना जब आता है तो देखता है कि मेरे बिस्तर पर साधु।
कोड़ा उठाता है और दे कोड़ा दे कोड़ा, कोड़ा से कोड़ा का बार कर देता है और महाराज जी लेटे लेटे मुस्कुराते रहते हैं। और ज्यों ही मैकन्ना एक बार महाराज जी की आंखों में देखता है और देख के एकदम फिर पैर पकड़ लेता है अपनी गलती के लिए। और आपको मैं बता दूं कि उन्होंने उस दिन उसे जनरल बनने का आशीर्वाद दिया था। जनरल बनने का कोई चांस नहीं था, उससे बहुत ज़्यादा सीनियर आर्मी में लोग थे, लेकिन वो जनरल बना और विश्व युद्ध में जब वो लड़ने गया तब भी आशीर्वाद लेके गया और वो अनन्य भक्तों में जनरल मैकन्ना रहा। कई जो आर्मी में राजपूत रेजिमेंट के वहाँ के लोग थे तो उनसे भी, उनके भी हमने चमत्कार उनके जीवन में हुए, वो भी हमने आपको बताए। तो किला घाट पर वहाँ पर गौ सेवा की आपने, वहाँ आश्रम बनाया हुआ है। और अभी इसी 2020 में जिन माई को वो आश्रम सौंप के गए थे वो भी चली गई हैं। आश्रम है अभी फतेहगढ़ और फर्रुखाबाद एक ही परिसर में है, एक ही जगह है। एक पार्ट फतेहगढ़ है, एक फर्रुखाबाद है, लेकिन अंतर कुछ भी नहीं है। जनपद फर्रुखाबाद है, गंगा का तट है। और किला पर एक बात और यहाँ पर बता दूं कि जो उन्होंने वहाँ गायें पाली थी तो वो जो कहते थे वो गायें उसका अक्षरशः पालन करती थी। गायों के नाम थे, जैसे वो कहते थे गीता चल अपने चारा खा, तो वो आएगी अपनी नान में लग जाएगी, अपना चारा खाएगी। इस तरह से वहां पर गायें जो थीं उनका कहना मानते थे। समय गुजरा, क्योंकि लीला का एक पार्ट नीम करोली से अब किला घाट आ गया है और किला घाट का समय 1935 का है। अब वो तीर्थ यात्राएं भी कर रहे हैं। आके जब जैसे हम लोग कहीं जाते हैं और फिर घर आ जाते हैं, ऐसे ही वो जब यात्रा कर लेते हैं और किला घाट में आ जाते हैं। किला घाट के बाद आपको याद होगा 1942 में जो kainchi dham बना है उसकी भूमिका 1942 में उद्घाटित कर दी थी, क्योंकि जंगलात में जो जंगल है वहां पर वन क्षेत्र है वहां पर, तो पूर्णानंद तिवारी कैंची के निवासी, कैंची गांव है उसमें मंदिर बना, उसे हम kainchi dham कहते हैं। तो कैंची निवासी जब नैनीताल से अपना मुकदमा लड़कर वापस आ रहे थे, रात हो गई थी, तो रात के अंधेरे में एक मोड़ पर एक वो मिले थे महाराज जी और वो डर गए थे पूर्णानंद तिवारी। लेकिन जब बाबा नीम करोली ने उन्हें नाम से बुलाया था कि पूर्णानंद डर मत, फिर जब उससे हालचाल पूछे, बातचीत की, उसके बारे में बताया कि तुम्हारी जो दरिद्रता दूर हो जाएगी और सब कुछ उनके लिए जो कहना था वो कह दिया। तो यूं ही पूर्णानंद ने पूछ लिया था कि महाराज जी अब दर्शन कब होंगे। बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं मैं आपको। तो उन्होंने कहा था ठीक 20 साल बाद। और आप देखिए 1942 में उनसे मुलाकात होती है तो 1962 में kainchi dham की नींव रखी जाती है।
ठीक 20 साल बाद। और वो भी 1962 में महाराज जी पूर्णानंद तिवारी के घर पे गए। उस घर का चित्र आप देख लीजिएगा, उनके बेटे सुशील से और उनके और बेटों के साथ एक चित्र है। ये dharmdrashti पत्रिका उन्हीं पूर्णानंद तिवारी के बच्चों को भेंट कर रही हैं। dharmdrashti पत्रिका की एक तरह से फाउंडर कह लीजिएगा, फाउंडर ही है। तो वो चित्र आप देख लीजिएगा। तो पूर्णानंद तिवारी को जब 20 साल बाद आने की बात कही है तो 1962 में वो kainchi dham के लिए वहां पर पहुंचते हैं। kainchi dham की स्थापना होती है और वहां पर जब वन विभाग के लोगों ने वहां पर भाई बताएगा कि साहब आप यहाँ मंदिर नहीं बना सकते, वन विभाग की है, और उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश उसमें एक ही था। तो उन्होंने कहा कि जगह अलॉट कर दीजिएगा, हम मंदिर तो यहीं बनाएंगे। तो उन्होंने कहा मंदिर आप बनाइएगा, ये मेरे अधिकार क्षेत्र की बात नहीं है, ये मिनिस्टर कर सकता है। उन्हें कौन मिनिस्टर है? बोले चरण सिंह। तो उन्होंने कहा अच्छा चरण सिंह, चरण सिंह जगह देगा। और ऐसी लीला हुई प्रभु की कि दूसरे दिन चरण सिंह वन मंत्री हैं, वो वहां kainchi dham पहुंचते हैं और महाराज जी से कहते हैं कि कितना क्षेत्र चाहिए आपको, उतना ही हम अलॉट कर देते हैं। तो उन्होंने कहा हमको इतना क्षेत्र दे दो। तो जितना क्षेत्र बताया था आज kainchi dham जितने पर क्षेत्र में है उससे ज्यादा क्षेत्र चौधरी चरण सिंह ने अलॉट कर दिया। उन्होंने कहा महाराज आप काम शुरू कर दीजिए, यहाँ पर मैं पत्र भिजवा दूंगा। और उसी दिन बाबा नीम करोरी ने चौधरी चरण सिंह को देश का प्रधानमंत्री बनने का आशीर्वाद दे दिया था। कहीं दूर दूर तक संभावनाएं नहीं थी कि चौधरी चरण सिंह भी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, लेकिन जो भविष्यवाणी उन्होंने कर दी, आज हमारे इतिहास का गौरवमयी पृष्ठ है वो, क्योंकि चौधरी चरण सिंह को प्रधानमंत्री बनने का अवसर मिला। ये 1962 तक पहुंचते हैं। और इधर मैं आपको बता दूं कि 1937 में गृहस्थ जीवन भी साथ साथ चल रहा है, संत आध्यात्मिक क्षेत्र भी साथ साथ है। तो 1937 में दूसरे सुपुत्र की प्राप्ति होती है, पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। नाम रखते हैं वो धर्म नारायण शर्मा, जो आजकल वृंदावन में महाराज जी का कारभार देख रहे हैं। धर्मनारायण शर्मा जी बहुत अच्छे संत हैं। आप जब उन्हें देखेंगे ध्यान से, मैं आपको चित्र द्वारा दिखवा रहा हूं, तो ऐसा लगेगा कि बिल्कुल बाबा जी का ही रूप है वो। 1937 में जब उन्हें ये गृहस्थ जीवन में आपको साथ साथ इसलिए बता रहा हूं कि विश्व के संत इतिहास में, देव इतिहास में आप ले लीजिएगा, कहीं पर भी आपको दूसरा उदाहरण नहीं मिलेगा कि गृहस्थ जीवन को इतने सलीके से जीने के साथ संत जीवन, देव का देवत्व जीवन इस तरह सलीके से जिया गया हो। मेरे संज्ञान में नहीं, अगर कोई हो तो अलग बात है, क्योंकि गृहस्थ जीवन जी रहे हैं, देश जब स्वतंत्र नहीं हुआ तब वो पैदा हुए थे और देश स्वतंत्र हो चुका है। हमने उसमें आपको गृहस्थ जीवन की बातें भी बताई, आध्यात्मिक यात्रा की बातें बताई। तो 1925 में प्रथम पुत्र की प्राप्ति होती है, द्वितीय पुत्र की प्राप्ति 1937 में होती है और 1945 में कन्या रत्न प्राप्त होता है, नाम है गिरजा देवी। मैंने आपको आशीर्वाद दिलवाया था, चित्र भी मैं आपको दिखा रहा हूं। तो महाराज जी की 3 संतानें, गृहस्थ जीवन साथ में चल रहा है। और एक विशेष बात बता दूं, बहुत कम लोगों को पता है ये कि महाराज जी गृहस्थ जीवन इधर बिता रहे थे, उधर आध्यात्मिक यात्रा कर रहे थे और गांव के प्रधान भी बने। समझ में आया? ये आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन गांव के प्रधान बने वो। मैं अकबरपुर गया था, मैं आपको चित्र लगातार दिखा रहा हूं। तो ग्रामीण वासियों ने बताया, जिन्होंने दर्शन किए उनके, एक चित्र डाक बगलिया है वहां पर। महाराज जी का जो मंदिर है आज की तारीख में, उसके ठीक सामने डाक बगलिया है जिसमें महाराज जी रहते थे, जब जाते थे तो वहां रहते थे। और एक विशेष बात बता दूं, प्रधान का काम तो रोज होता है ना, जन कल्याण में लोगों को काम पड़ते हैं तो पहुंचते हैं। जो आदमी जब जाता था वहां पर, जब जाता था कि प्रधान जी से मुझे काम है, डाक बगलिया का सांकर खटखटाई, ये चित्र देख रहे हैं डाक बगलिया का, और महाराज जी वहां प्रकट हैं, महाराज जी हैं वहां पर। कभी किसी को यह असुविधा नहीं हुई कि कोई काम है कि महाराज जी बाबा जी हैं वहां होंगे। ये रूप उनका है, आप यहां महसूस करें और उसी क्षण आप कलकत्ता में महसूस कर लें, उसी समय आप अमेरिका में महसूस करें। ये काम जो था लगातार चल रहा था, ये उनकी शक्ति। और ये जो देव रूप हो जाते हैं तो वो शरीर धारण कर लेते हैं। देवरा बाबा ने तो हरिद्वार कुंभ में एक समय में ही सामने दो शरीर दिखाए थे हरिद्वार के कुंभ में, कि एक देवरा बाबा इस मचान पर है और तुरंत थोड़ी सी दूर पर, मतलब दोनों साथ साथ दिख रहे हैं कि ये देवरा। तो उसमें ये कौन जान सकता है कि ये असली है कि ये नकली है, दोनों ही असली है। तो यही शक्ति बाबा नीम करोली में थी। बाबा नीम करोली अपने गृहस्थ, राजनीतिक, प्रशासनिक, अपने आध्यात्मिक धर्म के क्षेत्र में, क्योंकि उन्होंने कहा था कि मैं धरती पर धर्म को बढ़ाने आया हूं, तो ये धर्म के बढ़ाने की कहानी हम आपको बता रहे हैं। तो चलिए, मैंने गृहस्थ जीवन के साथ वो यहाँ पर आप समझ लीजिए कि गृहस्थ जीवन भी सुखी है और आध्यात्मिक यात्रा अबाध रूप से निरंतर चल रही है। आप 1952 में 62 में kainchi dham बना है, 1952 में उत्तराखंड जो आज का है, पहले उत्तर प्रदेश का ही भाग था, तो उत्तराखंड में वो मंदिर बनवाते हैं किसका? हनुमानगढ़ी। वहां की भी मैं एक छोटी सी बात बता दूं कि जहां पर हनुमानगढ़ी है, मैंने आपको लाइव दर्शन करवाए हैं वहां से, तो वो मनोरा के पर्वत हैं और उन पर्वतों पर मिट्टी है, वहां कोई बिल्डिंग नहीं बनाई जा सकती क्योंकि मिट्टी खिसकती रहती है। आज देख रहे हैं चित्र में कि यहाँ बिल्डिंग बनी हुई है और वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो उनके जो बच्चे ख़त्म हो जाते हैं ना, कभी कभी काल कबलित हो जाते हैं, तो उनको दफनाने की वो जगह है, यानी शमशान, मनोरा गांव का शमशान भी है वहाँ पर। और महाराज जी ने वहाँ मंदिर बनवा दिया। आज वहाँ बिल्डिंग बन सकती है, बनी हुई है, बहुत भव्य मंदिर बने हुए हैं। और आपको बता दें कि वहाँ पर जो बच्चे वहाँ पर दफनाए गए, एक बार भंडारा किया महाराज जी ने, बड़ी संख्या में भक्त आए थे। मैंने अलग से कथा भी आपको सुनाई है। तो जो बच्चे आए थे ना, बहुत बड़ी संख्या में बच्चे आए थे वहाँ भोजन करने। तो शाम को जब उन्होंने कहा था कि आज अतृप्त आत्माएं तृप्त हो गई हैं, ऐसे बहुत से काम किए। तो हनुमानगढ़ी में मंदिर बनवाया आपने, काकड़ी घाट में मंदिर बनवाया आपने, भूमियाधार में मंदिर बनवाया। ये मंदिर बनवाने की श्रृंखला चल पड़ी। आज विश्व प्रसिद्ध श्रृंखला में kainchi dham तो है ही, इसके साथ आपके मंदिर बनवाने की जो श्रृंखला है वो बावनिया में पहले शुरू हुई, बावनिया में बनवाया, नीम करोरी में बनवाया, कानपुर में, लखनऊ में, इलाहाबाद में, अयोध्या में, लखनऊ, बनारस में, वृंदावन में, मैनपुरी में, आगरा में, शुकाबाद में, फिरोजाबाद में, कन्नौज में, हल्द्वानी में, नैनीताल में, मद्रास में, अलीगढ़ में, ये बहुत जगह मंदिर बन चुके हैं। और ये मंदिर बनने की श्रृंखला सीमा पार चली गई। टाउस में भी मंदिर बना हुआ है, अमेरिका में। जर्मनी का मैंने आपको दिया है पूरा dharmdrashti में पूरा विवरण दिया है, वहां पे मंदिर बना हुआ है। उसी क्षेत्र में नौकुचिया धाम में महाराज जी का बहुत बड़ा, उनकी एक शिष्या मौनी माई है जिन्होंने 62 वर्ष तक बात नहीं की, यानी मौन धारण कर लिया था। वो बहुत विशाल मंदिर वहां बना हुआ है। तो अब कितने मंदिर हैं आप ठीक से अगर गिने, ऋषिकेश में बहुत विशाल मूर्ति है हनुमान जी की। आप इतने मंदिर हैं कि अगर आप एक सूची बनाएंगे तो वास्तव में वो सूची आप ये दावे के साथ नहीं कह सकते कि पूर्ण हो गई, क्योंकि अब जिस तरह से भगवान के मंदिर हैं वो हमारे भगवान हैं और सबके भगवान हैं, तो कहाँ कहाँ कितने मंदिर बन गए हैं पता नहीं है।
तो मित्रों, दिल्ली में मेहरौली, जौनापुर, बेला रोड, शिमला, बीरापुरम, बद्रीनाथ, गरजला, पिथौरागढ़, धारचूला, मैं अगर श्रृंखला मैं पूरी चाहूँ कि मैं पूरे मंदिर बता दूं तो संभव ही नहीं है। टाउस का मैं विशेष तौर से आपको उल्लेख करना चाहूँगा कि वहाँ हनुमान जी उड़ते हुए हनुमान जी हैं, फ्लाइंग हनुमान जी हैं, है ना। तो मंदिरों की श्रृंखला बड़ी विस्तृत है, जहाँ महाराज जी मिल जाए वहीं दर्शन कीजिएगा। आपको मैं बता दूं कि इसी तरह से महाराज जी के भक्तों की श्रृंखला कोई सूचीबद्ध नहीं कर सकता। मैं अगर सही कह रहा हूं तो आपको लग रहा होगा बिल्कुल, क्योंकि प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से लेकर बीबी गिर, जस्टिस वासुदेव मुखर्जी, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, चंद्रशेखर, गुलजारी लाल नंदा, जुगल किशोर बिरला, मंगतूराम, इतने नाम हैं। मैं अपने जिनकी कथाएं सुनाता हूं उनके नाम तो मैं लेना, किस जिनके नाम लूं, उमा sudheer dada, उमादत्त शुक्ला, रवि प्रकाश पांडे, पूर्णानंद तिवारी, केहर सिंह और सिद्धि माँ ने तो बहुत बड़ा रोल किया। वो तो अगर हमारे बाबा जी राम हैं तो वो हनुमान जी हैं। तो सिद्धि माँ, मैं आपको बता दूं, अभी जो हमारे जिनसे मुलाकात हुई मैं उनके नाम भी लेना चाहूँगा। रविंद्र कुमार जोशी, विनोद जोशी, प्रदीप शाह, रघुवंश तिवारी और बहुत सारे नाम हैं। भैया जी हैं प्रदीप शाह, मतलब जितने लोगों ने, कई लोगों ने अपने जीवन दान दे दिए, जिनकी कथाएं मैंने आपको सुनाई हैं। मैं बहुत लोगों के क्षमा चाहता हूं क्योंकि नाम सबके लेना संभव नहीं है। आप जिस अनन्य भक्तों की श्रृंखला में फॉरेन से जो लोग हैं, मैं बता दूं, स्टीव जॉब्स हैं, मार्क जुवर हैं, डॉक्टर एल्बर्ट हैं, कृष्णदास हैं, कई हीरोइन, कई हीरो, कई अभिनेता, उद्योगपति और राजनीति में मतलब जहाँ शिखर पुरुष महाराज जी के भक्तों की श्रृंखला में है। लेकिन आपको मैं बता दूं कि उन्होंने अपने लिए कोई आवास स्वयं के लिए नहीं बनवाया, कहीं पर नहीं बनवाया। ये सब हनुमान जी के आवास हैं और कहीं पर स्थायी रूप से नहीं रहे। बहुत सारी बातें मैंने आपको बताई आज जीवन के उस कोण में, जहां पर कहीं पर भी किसी भी स्थिति में महाराज जी ने अपने परिवार के लिए, अपने व्यक्तिगत जीवन के लिए कुछ नहीं किया। सब जन कल्याण जिनसे जो होना है। मैंने आपको एक सोबरन सिंह की कथा भी सुनाई थी कि सोबरन सिंह उनके गांव के पास का रहने वाला था, उसकी मदद के लिए आप कप्तान के पास पहुंच गए थे। जिसका एनकाउंटर होना था उसकी जांच करवा दी, निर्दोष व्यक्ति बच गया था, है ना। और ये तो बिल्कुल ऐसा नाम जो किसी ने नहीं सुना, सोबरन कौन है, है कि नहीं। ऐसे करोड़ों ये हैं खाने पीने के मामले, जीवन बाबा हैं, देखिए कितना महत्वपूर्ण नाम मैं भूला, के के शाह हैं। मैं बता रहा हूँ किसी भी तरह से मैं पूरे नाम नहीं ले सकता।
तो इन सब ने महाराज जी की अनन्य सेवा की, अनन्य भक्तों की श्रृंखला में रहे। और आपको एक बात बता दूं कि इन सब भक्तों को ये अंक मैं समर्पित करता हूं, क्योंकि इस अंक में महाराज जी के अवतरण से लेकर, जन्म से लेकर, और अब मैं चलता हूं मानव देह लीला की तरफ, ले आता हूं आपको 11 सितंबर 1973 को। आप kainchi dham से जब चलते हैं, आपका अल्पप्रवास जगमोहन शर्मा आगरा में अनन्य भक्त हैं उनके, वहां पर रुकते हैं। वहां की सारी कथा मैंने आपको पहले भी सुनाई हुई है, बस मैं संक्षेप में आपको ये कहना चाहूँगा कि वो जगमोहन शर्मा के यहाँ जो अल्प प्रवास करते हैं, भक्तों के यहाँ रुकने की जो मानव देह लीला के अंदर मानव देह लीला का अंतिम प्रवास जगमोहन शर्मा आगरा निवासी को मिलता है, ये सौभाग्य। और इसके बाद जब वो काठ गोदाम के लिए पुनः ट्रेन में बैठते हैं तो उनके साथ होते हैं रवि खन्ना, जो kainchi dham से साथ ही आए थे। रवि खन्ना का भी चित्र दिखा दूं मैं, ये अमेरिका में अभी रह रहे हैं। और मानव देह लीला का समापन उन्होंने ओम जय जगदीश हरे जगदीश हरे कह के, मतलब ये मैं बता दूं कि एक लीला, मानव देह की एक लीला का विश्राम कर दिया। मित्रों, देवराहा बाबा ने कहा है कि बाबा नीम करोली कहाँ जा सकते हैं। उन्होंने ऐसी मानव देह लीला का कई बार, अब कई बार से मतलब आप समझ रहे हैं, क्योंकि देवराहा बाबा की भी कथाएं मैंने दस्तक जिंदगी पर सुनाई है और उसमें उन्होंने कहा है उनकी आयु का कोई पता नहीं है और महाभारत कालीन दृश्य भी उन्होंने देखे हैं और उनका जो विश्राम हुआ है उसके बीच में बाबा नीम करोली का ये विश्राम का जो गाथा आई थी उसमें उनका उल्लेख है। तो मानव देह लीलाएं रही हैं। एक प्रसंग और आया था तो उसमें भी मैंने आपको बताया था, मानव देह लीला का विश्राम करते समय आप वृंदावन आश्रम में आप देख रहे हैं, समाधिस्थ हैं। इस लीला का जो समापन हुआ जन्म से लेकर और यहाँ तक पहुंचने की जो गाथा है, 11 सितंबर की बात करते करते वास्तव में मैं पता नहीं क्या नहीं कह पाता हूं मैं आपसे। बस मैं केवल एक ही बात कहता हूं कि मानव देह लीला 11 सितंबर 1973 को यहाँ विश्राम कर दी गई। ये वही स्थल है जहां महाराज जी आज उस देह लीला का समापन कर चिर निद्रा में लीन हुए थे और ये क्षणिक मात्र देह का त्याग था। महाराज जी कहीं नहीं गए हैं, महाराज जी हम सबके बीच में हैं। आज भी महाराज जी भक्तों को दर्शन देते हैं, भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। और महाराज जी के जाने के बाद, मानव देह लीला में जाने के बाद ऐसे अनेक प्रसंग आए हैं, ऐसे अनेक भक्तों के अनुभव रहे हैं कि महाराज जी ने कृपा की। और मैंने तो अपनी वीडियो संख्या 101 में बताया था, आप उसे सुन सकते हैं, है ना। और अन्य भक्तों की भी बातें हैं जिनमें दर्शन दिए, आपने कृपा बरसाई और आज भी बरस रही है। तो मित्रों, 1973 11 सितंबर 1900 से लेकर 1973 तक का जो प्रमाणित जानकारी थी मेरे पास, मैंने आपको दी है। आप इस अंक को महाराज जी के अनन्य भक्तों को समर्पित करते हुए महाराज जी की मानव देह लीला के पश्चात जो कृपा बरस रही है सब पर आशीर्वाद मिल रहा है, आप सबको मिले, आप सबके साथ dastak media परिवार को भी मिले, ऐसी कामना के साथ आज मैं आपसे विदा लेता हूं। राम राम। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे अपडेट वीडियो आपको मिलते रहें।